दिनेश की गोरी मुखड़ीमा लाई पडेरा, जिगाडीमा म्यारा सिपेजी रुक जा मोटेरा। बल दिनेश की गोरी मुखड़ीमा लाई पडेरा, जिगाडीमा म्यारा सिपेजी रुक जा मोटेरा। वल भीतर पल भीतर लेट बाली चा, बीच भीतर मेरो दिनेश रोणो किले चा।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Hillywood News Show में और मैं हूं आपके साथ Lalita Naithani. आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखंड म्यूजिक इंडस्ट्री की लोकप्रिय गायिका सीमा पंगरियाल। आइए आपको मिलवाते हैं और उन्हीं की जुबानी जानते हैं उनके म्यूजिक की कहानी। सीमा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Hillywood News Show में।
जी जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करूंगी Hillywood News का, जिन्होंने कि मुझे अपने मंच पे आने का मौका दिया, और फिर सादर प्रणाम सभी दर्शकों को जितने भी हमें देख रहे हैं। जी
जी सीमा जी, आपके गीतों को तो लाखों लोगों ने पसंद किया है और हमने सुना भी है, लेकिन उसके पीछे की जो मेहनत होती है उसके बारे में हर किसी को पता नहीं होता है।
जी जी।
एक्चुअल में जो गाता है उसी को पता है कि उसकी मेहनत कितनी मेहनत लगती है उसके पीछे।
जी जी जी।
तो सबसे पहला क्वेश्चन मेरा यही है आपसे कि आपकी ये सिंगिंग की जर्नी कब और कैसे शुरू हुई?
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी, इसकी जर्नी ऐसी हुई कि मैं बहुत छोटी थी, मैं एट्थ नाइन्थ में पढ़ती थी उस समय से, मतलब स्कूल में गाती थी मैं, तो लोग पसंद करते थे, गुरुजी पसंद करते थे और जो भी हमारे क्लासमेट थे वो सभी पसंद करते थे।
जी। हम्म। हम्म।
तो गाते गाते मतलब ये हुआ कि मेरे घर वालों को पता लगा, सबने सबने कहा कि मतलब तुम्हारी लड़की बहुत अच्छा गाती है।
हम्म। फिर स्कूल के बाद तो घर जाती है।
तो मैं आ, घर जाती है तो मेरे पापा विदेश रहते थे, तो मेरे पापा लोगों ने बताया, तो पापा जब घर आए तो उन्होंने सबसे पहले तब मेरे घर में ही मतलब वैसे ही सुनाया मैंने, तो तब पापा ने कहा कि इसकी रिकॉर्डिंग, हाँ, तो पापा ने कहा कि इसकी रिकॉर्डिंग करवा।
बिल्कुल। हम्म। कि चलो दो लाइन हमें भी सुना दो है। <laughs> जी।
तो हमारे आसपास की आ, सिंगर थे, शांति श्रवण उनका नाम है, तो फिर उनसे मेरा कांटेक्ट हुआ।
जी।
तो फिर मैंने आ, मतलब नाइन्थ में पढ़ती थी उस समय, दिल्ली मैंने रिकॉर्डिंग करी थी, पहली रिकॉर्डिंग।
हाँ। पहली रिकॉर्डिंग आपकी दिल्ली में हुई थी।
हाँ, उस समय कैसेट का ज़माना था, सीडी कैसेट आती थी, उसमें रिकॉर्डिंग करी थी।
हम्म। जी।
तो वो गाने तो इतनी हिट हुए, तब कौन जानता था, बहुत छोटी भी थी, पता भी नहीं था, तो वहाँ से शुरू हुआ मेरा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी जी जी। जी।
जी
तो आपने सीडी के टाइम से, ज़माने से आप गाती आई हैं, लेकिन अब डिजिटल हो गया है, यूट्यूब है, आपके पास कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, तो कितना फ़र्क देखती हैं आप अब दोनों में?
जी जी बिल्कुल। जी। बहुत फ़र्क है अब तो, अब में और उस टाइम में बहुत फ़र्क है, क्योंकि उस समय लाइव रिकॉर्डिंग होती थी तो मतलब बहुत वो होता कि आठ गाने एक साथ गाने हैं, और अब तो हम ये है कि कॉफ़ी के द्वारा सबके द्वारा मतलब गा ही लेते हैं, टेक्निकल चीज़ें हैं तो अब आसानी से गा लेते हैं।
जी।
उस समय ये था कि मतलब आठ गाने गाने हैं, एक साथ गाने हैं और लाइव रिकॉर्डिंग के साथ गाना है, तो थोड़ा सा बहुत मुश्किल होता था उस समय। अब तो आसानी से मतलब कोई सा भी गाना गा लेते हैं।
हम्म। जी।
जी।
तो सबसे पहले जब आपने शुरुआत की थी तो कितने गाने आपने एक साथ, जो जैसे कि आप कह रही हैं कि एक साथ आठ आठ नौ नौ गाने गाने पड़ते थे, तो आपने कितने गाए थे?
जी। अ, गाते हैं। मैंने उस समय 7 गाने गाए थे, उसमें एक उनका जागर था शांति श्रवण जी का, और उसके बाद मैंने 7 गाने गाए थे।
हम्म। अरे बाप रे, बहुत खूब।
जी जी। जी।
तो अ, सबसे पहले ऐसा मतलब कौन सा सॉन्ग था आपका जिससे कि लोगों के बीच में आपका नाम आया, लोग आपको जानने लगे, आपको लोकप्रियता मिली?
जी जी जी। जी जी जी। सबसे पहले गाना था मेरे यूँ डांडी में मौल यारी के, उसके बाद था गजना।
जी।
जी, तो मतलब वो गाना बहुत चला था, एक जौनसार के सलाने, उसके बाद तुरंत चंद्रमोहन आर्य जी के साथ रिकॉर्डिंग हुई थी, तो फिर पता लग गया था कि ये लड़की गाती है, तो उस टाइम मतलब वो गाना बहुत हिट हुआ था।
हम्म। जी।
जी।
तो उसी गाने की चंद दो लाइनें हमारे दर्शकों के लिए।
जी जी जी। हम्म, हे गजना रुण झुण बरखा, हे गजना कोरड़ी लौकी गे, हे गजना रुण झुण बरखा, हे गजना कोरड़ी लौकी गे, हे भेना कन के होलू, हे भेना रोपण्यो की सारी, हे भेना मेरे कुंगली खुट्यूमा, हे भेना चोबली सिगारी। इस टाइप का गाना था। और भी बहुत गाने थे, मतलब उस समय पर इतना ध्यान नहीं है। जी।
बिल्कुल बिल्कुल। और जब गाए इतने सारे गाने हो तो सारे गाने वैसे भी याद रहते नहीं है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत खूब, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा ही सुरीली है।
जी धन्यवाद।
अ, सीमा जी, तो क्या आपके घर वाले पहले से ही आपको सपोर्ट करते थे या जब उन्हें लगा कि अब नाम हो गया है, लोग जानने लग गए हैं, उसके बाद सपोर्ट करना स्टार्ट किया, ऐसा कुछ?
जी। जी जी जी। जी जी। सपोर्ट तो खैर उस समय ये था कि अ, बहुत कम था, सिर्फ मेरे पापा का सपोर्ट था जो मुझे सपोर्ट करते थे, जिनको लगता था कि कहीं ना कहीं मतलब जो हमारी अ, संस्कृति है वो कहीं ना कहीं जानी चाहिए।
बिल्कुल।
उन्होंने बहुत पहले से अ, राइटर भी थे, लिखते थे वो बहुत पहले पुराने गाने उन्होंने बहुत सारे लिखे हुए और पुराने सिंगरों को दे भी रखे, तो उन्हें मतलब संगीत से प्रेम था, तो सिर्फ सपोर्ट अभी मतलब पापा का था।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाद बाकी जब नाम हो गया, थोड़ा सा लोग जानने लगे, घर वालों ने भी गाने सुने, तो थोड़ा सा तब सबका ही सपोर्ट हो गया, पर जो पूरा सपोर्ट रहा वो मेरे पापा का था।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो आपने अपने पिताजी का कोई लिखा हुआ गाना गाया है अभी तक?
जी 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 गाया है मैंने। अ, अभी एक गाना मेरा अभी अभी आया था, अ, हमारो गढ़वाल कनु सैर होगी, और उसके बाद अभी एक गाना और आने वाला है जो मेरे पापा ने लिखा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
तो जो आपने गा दिया है, क्यों ना उसकी दो लाइनें अगर आप गा दें तो आपकी वो पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी कहीं ना कहीं।
जी जी जी। <laughs> जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
हम्म, हमारो गढ़वाल अब कनु सैर भेगे, हमारो गढ़वाल अब कनु सैर भेगे, ऊंचो सो पहाड़ प्यारो चमकण लेगे, चमकण लेगे, दल छुला को जमानु नी रही अब लंपो नी जगोंद कोई, दल छुला को जमानु नी रही अब लंपो नी जगोंद कोई, घर गाँव बिजली को कनु धम द्याट वेगे, घर गाँव बिजली को कनु धम द्याट वेगे, चांदी सी चमकीले डांडी, चांदी सी चमकीले डांडी, उजाले रात वेगे, हो चुनी सो पहाड़ प्यारो चमकण ले गे, चमकण ले गे। इसमें मतलब और भी बहुत शब्द हैं जो मतलब हमारे जैसे लंपू होते थे पहले की लकड़ी होती थी, जैसे मतलब अब लाइट हो गई, कई सारी चीज़ें हो गई, तो बहुत सारी चीज़ें गाने में तो पूरा नहीं बता पाऊँगी।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी जी जी।
जी।
मतलब कहीं ना कहीं शहर की जो मतलब शहर में जो विकास है वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत गांव में भी पहुंचा है।
गांव में भी बहुत हो गया, पहले से तो बहुत लोग पैदल चलते थे, मतलब जो कहीं से किसी को बात करनी है तो मतलब कहीं हाँ
हम्म। लेकिन अब ये भी हो गया है कि कहीं ना कहीं गांव में अब इतना कोई रहा नहीं, सारे के सारे शहरों की ओर आ गए हैं।
रहा नहीं, बिल्कुल शहर हो गए।
आप लगा लो देहरादून में ही बहुत सारे लोग पहाड़ के बस चुके हैं, है ना।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी जी।
सीमा जी, आपसे जानना चाहेंगे कि आप अपना रोल मॉडल किसको मानती हैं?
रोल मॉडल तो मैं देखो पहले से जो है मैं हमारे डॉक्टर प्रीतम भरतवाण जी हैं, बड़ी दीदी मीना राणा जी हैं, और हमारे जाने माने बोलते उत्तराखंड के जो गढ़ कवि हैं नैन सिंह नेगी जी हैं।
हम्म। जी।
मैंने इनके गाने बहुत पहले से सुने और अभी तक भी सुनती हूँ। अपने गाने बहुत कम सुनती हूँ लेकिन इनके गाने बहुत ज़्यादा सुनती हूँ, तो मैं तो इनको ही मान मानती हूँ।
<laughs> बिल्कुल। जी।
जी जी।
सबसे पहला ब्रेक किसने दिया आपको इन म्यूजिक इंडस्ट्री में?
अ, मुझे मैंने कहा कि वही थे जो शांति शिरवाण जी थे, उन्होंने ही मतलब इस बारे में बताया था, तब तो मुझे पता भी नहीं था कि रिकॉर्डिंग कैसी होती, क्या होता है।
जी।
तो वो मुझे स्टूडियो में ले गए, तो धीरे-धीरे मतलब ये था कि तब कंटिन्यू चलता रहा।
हम्म।
मतलब उत्तराखंड के सब सब अ, लोगों का मैं धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने मुझे मतलब यहाँ तक पहुँचाया, कि सपोर्ट किया सबने।
इतना सपोर्ट किया।
ये था कि मतलब उसके उसके बाद कंटिन्यू मेरी रिकॉर्डिंग चलती रही, तो मैंने हर तरीके के स्टूडियो देखे और हर तरीके के गाने भी गा रखे मैंने लगभग।
हम्म। तो कभी आपको अ, मतलब जैसे स्टूडियो में आप सिंगिंग के लिए जाती थी तो आपको कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ अरे मैं कैसे गाऊंगी, इतने सारे लोग बैठे हैं, क- कभी हेजिटेशन आपको हिचकिचाहट हुई हो?
हाँ। जी, जी। उम, जी, जी, हाँ, हाँ। जी, जी। बहुत पहले तो होती थी जब मैं अ, वो थी कि स्टार्टिंग थी तो तो होती थी कैसे गा भी पाऊँगी या नहीं भी गा पाऊँगी, लेकिन हाँ, निकलती है, मतलब बहुत डर लगा रहता था कि मैं इस गाने को गा पाऊँगी।
आवाज निकलती है कि नहीं निकलती है? <laughs> जी बिल्कुल।
तो उसके बाद जो है धनराज शौर्य को तो आप अच्छे से जानते होंगे, हमारे जाने-माने सिंगर हैं।
हाँ। जी जी जी। जी।
तो उसके बाद उन्होंने एक अ, महा जगदम्बा रानी ऐसे कुछ गाना था वो अ, महा महानंदा महानंदा गाना था वो।
जी। अच्छा।
तो उन्होंने कम से कम उसकी अ, प्रैक्टिस जो थी तो 1-2 महीने तक करवाते रहे मेरे से ना, बहुत टफ गाना था वो।
केवल प्रैक्टिस में।
हाँ, जो मतलब आज मुझे लोग बेड़ा गाने से फ़ेमस जानते हैं कि मैं बेड़ा गाना बहुत अच्छे से गा लेती हूँ।
जी। हम्म हम्म हम्म।
ये लोगों का प्यार है कि लोग मतलब इस तरीके से बोलते हैं।
जी।
तो मैंने अ, सबसे पहले धनराज शौर्य जी ने मुझे मौका दिया था, तो उसके बाद ये है कि लगभग अ, सारे सिंगरों ने मुझे मौका दिया इस तरीके के गाने गाने।
हम्म। कभी हाँ, तो आपको कभी ऐसा लगा है कि कि आपको जैसे इंडस्ट्री में कोई कोई नए गाने आते रहते हैं और जितने आ चुके हैं, कभी आपको ऐसा लगा हो कि ये गाना मुझे गाना चाहिए था या मुझे मिलता तो मैं इसे और अच्छे से गाती, ऐसा कुछ?
जी, जी। जी, जी, होता है, बहुत गाने सुनती हूँ जब तो लगता है कि कहीं न कहीं ये गाना मुझे मिलता तो मैं बहुत कोशिश करती इस गाने में। और अधिकतर मैं चाहती हूँ कि मैं जिस भी गाने को गाती हूँ तो मैं बड़ी कोशिश से गा लेती हूँ। हो सकता है कि उस तरीके से ना गाया जाए, हाँ, पर मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं इस गाने को अच्छे से अच्छा से गाऊँ, मतलब तो लोग अच्छे पसंद करें इस गाने को।
कुछ और अच्छा निकल के आए, बिल्कुल। हम्म। आपकी कोई ऐसी मेमोरी है जब आप मतलब स्टूडियो में हो और आपको जैसे गाने के लिए बोला हो तो आप अटक गए हो, सहम गए हो, ऐसा कुछ हुआ है कभी आपके साथ?
अ, ना अभी तक तो ऐसा अ, माँ सरस्वती की कृपा से ऐसा हुआ नहीं, लेकिन होता है बहुत गाने में थोड़ा-सा कन्फ्यूज़न होती है कि जब तक थोड़ा-सा वो गाना दिमाग में नहीं बैठा तो थोड़ा-सा कन्फ्यूज़न तो होती रहती है हर गाना।
<laughs> जी। पहले तो खुद समझना पड़ता है, फिर उसके बाद आप उसे गाते हो तो, तो दर्शकों को समझ में आता है।
हाँ, पहले समझ बिल्कुल, बिल्कुल। आता है, जी, जी।
बिल्कुल। तो आप स्टेज शो और ये लाइव शो भी करती हैं, तो वहाँ पे जब आपको ऑडियंस, जब आप उनको फेस करते हो तो कैसा फील होता है?
जी, जी, जी। जी, जी। बहुत अच्छा फ़ील होता है कि ये फ़ील होता है कि देखो जो हम कभी-कभार सोचते नहीं तो मतलब हमारे साथ वो हो जाता है।
अचानक हमारे साथ वो हो जाए तो बिल्कुल।
हाँ, अ, सोचा था कि ऐसी बात 1-2 गाने गाऊँगी और सभी लोगों का इतना प्यार मिला और सभी लोगों का इतना सपोर्ट मिला कि मैं आज मतलब बहुत बड़े-बड़े मंच में जाती हूँ।
हाँ। हम्म।
अभी तक मतलब छोटे-बड़े स- सबके साथ जाती हूँ मैं। और सबसे ज़्यादा तो हमारे भरतवाण जी मुझे अपने साथ ले जाते, तो सबसे बड़ी मेरे लिए तो ये खुशी है कि मतलब इतने बड़े मंच मिलते हैं, इतनी ज़्यादा पब्लिक देखने को मिलते हैं।
जागर सम्राट जो हैं, बिल्कुल, वो आपको लेकर के जाते हैं।
जी, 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 बिल्कुल। तो बहुत बड़ी खुशी भी होती है कहीं कहीं, और कभी सोचती हूँ कि जो मैंने सोचा नहीं था मुझे बहुत जल्दी वो मिल गया, तो बहुत बड़ी खुशी होती है इस चीज़ के लिए। जी।
बिल्कुल। तो आपको लगता है कि वो मुकाम आपको हासिल हो चुका है जो आप चाहती थी?
नहीं, नहीं, अभी तो खैर बहुत टाइम है उसमें, जो मैं सोचती हूँ उसमें तो अभी काफ़ी टाइम लगेगा।
हम्म।
और सभी हाँ, अभी तो मतलब अ, स्टार्ट ही हो रहा, मतलब यही बोलूँगी मैं कि अभी तो शुरू ही हो रहा।
अभी मतलब आप रास्ते में हैं अभी। <laughs> जर्नी शुरू ही है, बिल्कुल। हाँ।
बाद बाकी आप लोगों का सपोर्ट, दर्शकों का प्यार रहेगा तो ज़रूर मैं एक दिन वहाँ तक पहुँच पाऊँगी।
जी।
जी।
आपने बहुत सारे जो हमारे उत्तराखंड म्यूजिक इंडस्ट्री के लेजेंड हैं उनके साथ में कोलैब किया है।
जी।
अभी तक ऐसा कोई सिंगर है जिसके साथ आप कोलैब करना चाहती हो नेक्स्ट गाने के लिए?
जी, अब नेक्स्ट गाने के लिए तो जी, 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 हाँ, जी, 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 बहुत हैं अभी तो ऐसे बहुत बड़े-बड़े सिंगर हैं जिनके साथ मैं चाहती हूँ उनके साथ गाऊँ, लाइव शो करूँ, तो ऐसे भी तो बहुत सिंगर हैं जिनके साथ मैं चाहती हूँ गाना।
मतलब मंच साझा करें ऐसे करके कुछ ऐसा कोई है?
जी, जी।
जी। अभी अभी आपका रिसेंटली एक गाना आया था बालू बसंत।
जी, जी, जी।
जी, तो वो काफ़ी खूबसूरत गाना है, तो आपसे उस गाने की दो लाइनें और आप थोड़ा बता भी दीजिएगा इसके बारे में।
जी, जी, जी। जी। जी, जी, मैं सबसे पहले तो आपका धन्यवाद करना चाहूँगी कि आपने बाबा बसंत की डिमांड रखी, क्योंकि वो एक ऐसा गाना है कि जिसे मुझे मुझे भी वो बहुत पसंद है और लोगों ने भी बहुत पसंद करा और कहीं न कहीं वो हमारी संस्कृति सभ्यता से जुड़ा हुआ है, जो हमारा अ, रियल कल्चर होता है उससे जुड़ा हुआ गाना है, तो मेरे को भी वो बहुत अच्छा लगता है।
जी। हाँ। बिल्कुल।
क्योंकि उसमें हमारी चैत के मैंने फ्यूली खिलती है, वो जैसे निर्मैतनी होती है ना, ध्यान होती है कि जो गढ़वाली में बोलूँगी मैं कि हमारी जो निर्मैतनी ध्यान होंदी ना, तो वो क्या होंदी कि अब जो चैत बैसाख को महीनो औंदो, फ्यूली खिलदिन, बुरांस खिलदन, तो कखी ना कखी तो खुद लगदी और अपना गाँव की याद औंदी।
हाँ। जी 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 जी। हाँ। हम्म।
और जन कि हमारा दाना सियाणा होता पहले के ज़माना, तो क्या होता कि सुबह बेटी बारी यन तो बोल नहीं सकते डायरेक्ट कि मतलब उठ जावा, तो वो क्या करते थे कि हमारा हुक्का साज होता था पहले ना, तो वो उसे पीते थे और उसकी आवाज़ आती थी, गुड़ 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 की आवाज़ आती थी, उससे मतलब बहू को पता लग जाता था कि ससुर जी उठ गए।
हम्म। हम्म। हुक्का जो गुड़ गुड़ करता है। जी जी जी। अब हमें उठना चाहिए।
हाँ, तो मतलब वो चीज़ें तो बहुत लंबी हैं, लेकिन शॉर्टकट शब्द हमने वो भी ले रखा उसमें, तो उसके माध्यम से जो थे वो अपने मतलब बहू को उठाते थे।
<laughs> जी जी जी। जी। हम्म।
और जैसे हमारे मतलब धरती जो है, हमारे उत्तराखंड की धरती है, जो पावन धरती है, बहुत अच्छी धरती है, तो उस पर वो गाना मतलब बहुत सी चीज़ों से जुड़ा हुआ है गाना, तो मैं उसकी दो लाइन आपको सुना देती हूँ।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
डांडियो देखा बालो बसंत गे, हरे भरे सार बिटुलियो मा प्यूली खिली गे, बिटुलियो मा प्यूली खिली गे, चमचम कांठा मसूर जे गे, ही वाले कांठी चमलान ले गे, भैरावा बालों बसंत गे, देव भूमि फूलों खिली गे, चमचम कांठा मसूर जे गे, ही वाले कांठी चमलान ले गे, चेत का मैना उमेले बार, बसंत खाते गे फूलों की सार, बसंत खाते गे फूलों की सार, पार देखा सूरज मुखी हाँ, पार देखा सूरज मुखी फूल खिले गए, ही वाले कांठी चमलान ले गए। जी गाना तो बहुत लंबा है।
बहुत खूबसूरत।
<laughs> जी जी
आपकी आवाज़ सुनते ही मैं तो बोलती कि आप गाते रहिए, मैं ऐसे ही सुनती रहूँगी और हमारे दर्शक भी कहीं ना कहीं इसको ऐसे ही सुनते रहेंगे।
<laughs> जी धन्यवाद। जी जी धन्यवाद।
और अब तक भी मुझे लगता है कि दर्शकों ने काफ़ी पसंद इसे किया होगा और आपकी आवाज़ में तो डेफिनेटली किया ही होगा।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 बहुत।
जी सीमा जी, आप खुद में स्टार हैं और आप उत्तराखंड इंडस्ट्री में इतने सारे गायक हैं, तो आप किसकी गायकी को सबसे ज़्यादा पसंद करती हैं और इंस्पायर होती हैं, मतलब इंस्पायर होने के हिसाब से अगर देखा जाए तो आप किसकी गायकी को पसंद करती हैं?
अरे नहीं नहीं। जी जी। जी। अ, लगभग मैं एक को तो नहीं बोलूँगी, मैं लगभग अ, मैं क्या अभी कहा मैंने कि मैं जो है पुराने सिंगर जो हो गए हमारे डॉक्टर प्रीतम भरतवाण जी हो गए, मीना राणा देव जी हो गई और नैन सिंह नेगी जी हो गए, इनके गाने मैं बहुत पसंद, उनके कोई भी गाना आए मुझे बहुत पसंद लगता है, मैं बहुत सुनती हूँ।
हम्म। मीना राणा जी हो गई। जी। जी।
अदरवाइज़ बहुत और भी सिंगर है जिनके मैं गाने सुनती हूँ और मुझे पसंद भी आते हैं।
हम्म। हम्म।
नाम सभी का नहीं ले सकती क्योंकि बहुत लंबी लिस्ट है उत्तराखंड में तो, तो मतलब गाने सबके ही मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
बिल्कुल। <laughs> जी। जी।
जी।
तो आप डीजे पैटर्न को ज़्यादा पसंद करती हैं या आप लोकगीतों को ज़्यादा गाना पसंद करती हैं? किस टाइप के गाने आपको ज़्यादा पसंद हैं?
जी, मैं मैं जो है मतलब मैं इस तरीके के गाने को पसंद करती हूँ जो हमारे कल्चर से जुड़े होते हैं, हमारी संस्कृति से जुड़े हुए हैं।
हम्म।
अ, हमारे जो लोकगीत होते हैं पहले के ना, पुराने जिसको लोग बेड़ा गीत कहते हैं।
हम्म। जो हमारे उत्तराखंड की संस्कृति को, परंपरा को दिखाता है।
हाँ जी जी हमारे तो उन गीतों को मैं बहुत ज़्यादा पसंद भी करती हूँ और सबसे ज़्यादा गाने मैंने उस तरीके के गाए भी हैं।
जी। हाँ जी।
जी, तो मैं उनको बहुत पसंद करती हूँ इस तरीके।
तो आप आगे भी मतलब इसी तरीके के गाने गाना पसंद करेंगे बजाय डीजे पैटर्न के?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो अ, हाँ, मैं तो इसे छोड़ के तो ये हो गया कि देखो ट्रेंड भी चल ही रहा तो ट्रेंड के हिसाब से भी चलना ही पड़ता है। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ट्रेंड के हिसाब से भी हमें चलना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे अगर हम दो या तीन गाने गाते हैं उसमें से एक गाना ज़रूर ऐसा होना चाहिए जो हमारे कल्चर से जुड़ा हो, हमारी संस्कृति से जुड़ा हो, हमारे लोकगीतों से जुड़ा हो, हमारे तांदी झुमेलू से जुड़ा हो।
जी जी जी। हम्म हम्म।
इस तरीके के गाने मैं चाहती हूँ कि मैं अधिक से अधिक ज़्यादा से ज़्यादा गाऊँ मतलब।
जी। जी।
और दूसरे को मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप ज़रूर इस तरीके के गाने गाओ जो हमारे संस्कृति से जुड़े हुए गाओ। ऐसे डीजे पैटर्न भी ठीक है, लोग नाचेंगे भी तभी जब ऐसे गाने बनेंगे, लेकिन अधिकतर कोशिश यही करनी चाहिए कि हमारे एक ना एक गाना ऐसा होना चाहिए जो हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ है, जिस संस्कृति के लिए हम काम कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो अ, आपने कहा कि लोक संस्कृति से जुड़े हुए गाने गाने चाहिए, है ना?
जी।
डीजे पैटर्न को लिटिल बिट आप ले सकते हैं।
गा जी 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 बिल्कुल।
तो ऐसा कभी हुआ है कि मतलब जब आप गाना गाने के लिए चूज़ करती हैं तो जैसे प्रोडक्शंस आपको हायर करते हैं, आपको बोलते होंगे आपको हमें ये वाला गाना गाना है हमारे लिए, तो आप कैसे अ, एकदम से रेडी हो जाते हैं या आप पहले गाना देखते हैं कौन सा है, क्या है, किस तरीके का है, उसके बाद उसको लेती हैं?
हाँ हाँ हाँ। जी जी जी। ना ना ऐसा तो कुछ नहीं है। अ, देखो इतना मतलब जो होता है कि आजकल तो सभी ठीक ही लिख रहे हैं गाना, मैं तो यही बोलूँगी।
<laughs> जी।
ऐसा भी हर्ट नहीं करूँगी मैं किसी को कि मुझे तुम्हारा गाना पसंद नहीं है तो मैं नहीं गाती हूँ, ऐसा तो मैंने आज तक नहीं करा।
हम्म। हम्म।
मुझे किसी भी प्रकार के गाना मिला तो मुझे नहीं लगता कि मुझे किसी को हर्ट करना चाहिए। तो मैं हर किसी के साथ, मैंने लगभग बहुत से सिंगरों के साथ गाना गाए हैं और मैंने कभी ऐसा नहीं बोला कि गाना ठीक नहीं है मैं नहीं गाती हूँ।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लगभग मैंने सारे गाने गा रखे हैं।
जी।
जी।
आपका एक गाना बहुत फेमस है गोरी मुखड़ी, अ, तो क्यों ना इसकी चंद लाइनें हो जाएं हमारे दर्शकों के लिए और पुराना कुछ यादगार जो चीज़ें हैं, जो पुरानी चीज़ें वो याद अ, मतलब वापस से याद आ जाएंगी।
जी जी जी। जी जी जी। जी, जी। जी, जी। गीत का मतलब ये है कि हमारे जो धनराज भाई ने गाया है वो कहीं ना कहीं हाँ उन्होंने जो है हमारे कल्चर को बचाने के लिए, क्योंकि उस ज़माने में क्या होता था कि हमारे बादी बादीन जो थी इस गाने को गाते थे।
हम्म। जी। हम्म। जी।
उस समय संगीत का ऐसा कुछ था नहीं कि क्या मतलब हम कैसेट खरीदें और तब सुने, तो हमने अपना मनोरंजन गाए।
हम्म।
तो उस समय लोग क्या थे, म, बादी बादी बादीन को बुलाते थे घर पे अपने मनोरंजन करने के लिए ना, तो वो गाते थे इस तरीके के गाने।
जी।
अब तो क्या हो गया, म्यूजिक व्यूजिक लगा के थोड़ा सा ये उस टाइप को, लेकिन जो बादी वादिन गाते थे इस गाने को तो बहुत सुंदर गाते थे।
हम्म।
उनकी जो रियल आवाज़ होती थी वो बहुत अच्छी होती थी और बहुत मतलब बहुत पसंद करते थे लोग उस टाइम ना।
जी। क्योंकि उस टाइम पे ये सारी चीज़ें उपलब्ध नहीं थी, तो उन्हें सुनना भी एक बहुत मज़ेदार हुआ करता रहा होगा।
तो हाँ, नहीं थी। उम, बिल्कुल, बिल्कुल। तो मैं तो उनका धन्यवाद करूँगी अ, जिन लोगों ने मतलब इसको उत्पन्न करा इस चीज़ को और आज तक मतलब वो जो है वो संजोए रखा है इन चीज़ों को।
जी। हम्म।
तो मैं जी।
सीमा जी, आप काफ़ी समय से सिंगिंग के क्षेत्र में हैं, तो काफ़ी चैलेंजिंग होता है रिकॉर्डिंग करना, इधर उधर जाना सिंगिंग के लिए।
हुँ। हुँ। जी।
तो आपने क्या-क्या समस्याएं फेस की? और बीइंग अ वुमन, अब तो आपका परिवार है, अपनी एक फैमिली है, और कहीं ना कहीं घर से एक प्रेशर होता है कि आपको घर संभालना है, आप सिंगिंग छोड़ दो या मतलब अन्य कार्य, मतलब ऐसा कुछ मत करो जिससे कि आपके परिवार पे इफेक्ट पड़े।
जी, जी। जी, जी। जी।
तो ऐसा कुछ हुआ है आपके साथ?
जी, जी, जी। ऐसा तो ख़ैर नहीं हुआ है।
हम्म।
पहले बहुत हुआ कि जब शादी से पहले था तो लोग गाँव के लोगों को तो आपको पता है कि गाँव के लोग बहुत अ, मौका चाहिए होता है।
बिल्कुल, बातें बनाने का मौका चाहिए होता है। जी।
पर उसके बाद जो है मुझे राजवीर जी मिले अ, तो उसके बाद ये था कि साल 2 साल हम ऐसे ही रहे, तो मतलब वो बहुत अच्छे हैं।
जी।
तो मेरी शादी हुई तो शादी के बाद देखो मेरे 2 बच्चे भी हैं और होता है कि परिवार में आपने सही कहा कि बहुत सी चीज़ें होती हैं जो फेस करनी पड़ती हैं।
जी। जी, बिल्कुल।
तो ऐसा कुछ हुआ नहीं मेरे साथ, क्योंकि मेरे हस्बैंड का ससुराल लोगों का बहुत सपोर्ट रहा। उन्होंने कभी इस चीज़ के लिए टोका भी नहीं और ना ही मुझे बताया कि मैं ससुराल हूँ, कभी ऐसा मतलब महसूस भी नहीं हुआ।
हम्म। फील नहीं होने दिया। जी।
हाँ, मेरे 2 बच्चे भी हैं और फैमिली जो है बहुत बड़ी है ससुराल की ना, तो ऐसा कभी ऑप्शन अ, हुआ भी बीच में जब मेरे बच्चे हुए तो थोड़ा-सा, पर मेरे हस्बैंड ने जो है वो बहुत अच्छे से मतलब सँभाला।
हम्म। आपको सपोर्ट किया।
हाँ, हर चीज़ों को मेरी जो है वो सँभाल के रखी है।
जी। तो अपनी मतलब चीज़ों को संभालने के लिए आप क्रेडिट अपने हस्बैंड को देती हैं।
जी। जी, जी, जी। इस चीज़ का क्रेडिट तो मैं अपने हस्बैंड को ही देना चाहूँगी, क्योंकि होता है कि शादी के बाद बहुत सी चीज़ें होती हैं, ससुराल वाले होते हैं, हर किसी की सुननी पड़ती है।
बिल्कुल। जी।
तो उन्होंने जो है सबके साथ मतलब जो है मेरा सपोर्ट कर रहा है कि मतलब अभी इसको सपोर्ट करना है, तो मैं इसका क्रेडिट जो है वो अपने हस्बैंड को ही देना चाहूँगी।
जी। वो भी कहीं ना कहीं ये सुनते हुए बेहद खुश हो रहे होंगे और वो आपको शायद घर जाके क्या पता आपको कुछ उपहार भी मिले, गिफ्ट भी मिले।
जी, जी, जी। <chuckles> नहीं, नहीं, उपहार तो मुझे देखो हर अ, उसमें मिलते हैं, हर त्योहार में हो गया जी, जी।
<laughs> जी। हर ओकेजन में। <laughs> बिल्कुल।
हर चीज़ मुझे उपहार तो मिलते ही रहते हैं।
<laughs> जी।
मैं तो बल्कि ये भी कहना चाहूँगी कि हमारी शादी को जो है 6 साल पूरे हो चुके हैं, तो मैंने आज तक जो कपड़े हो, खाना हो, सब उनके पसंद का पहना हुआ है, अपनी पसंद का आज तक कुछ नहीं पहना।
हम्म। हाँ जी। जी। कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्होंने आपको बोला हो कि मेरी पसंद का पहनो, मैं तुम्हें इसमें सपोर्ट कर रहा हूँ, ऐसा कुछ?
<laughs> नहीं, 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 ये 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 उनका प्यार है और कि जो मुझे उस चीज़ों को देते हैं जो मुझे चाहिए होती है, जिनको चीज़ें मुझे पता ही नहीं होता वो उस चीज़ के बारे में मुझे पता करवाते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो कहीं ना कहीं मैं इसको प्रेम ही बोलूँगी कि उनका इतना बड़ा प्रेम है कि वो मुझे जी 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 जी।
बिल्कुल, बिल्कुल। और ये प्रेम ऐसा ही बना रहे और आपको ऐसे ही ढेर ढेर सारे उपहार मिलते रहे और आपको वैसे सपोर्ट करते रहें आपके आगे मुकाम तक पहुंचने के लिए।
जी जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
जी सीमा जी, तो आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में कुछ बताइए कि कौन से आपके सॉन्ग्स आने वाले हैं।
जी जी मेरे सॉन्ग अभी बहुत आने वाले हैं और बहुत आ भी रखे हैं।
हम्म।
तो अभी मेरे दो तीन सॉन्ग ऐसे हैं जो हमारे जैसे होता है कि अ, लोगों के आजकल जो फीलिंग हुई तो अलग अलग तरीके की हो गई कि हम इंसान ही इंसान के बैरी हो गए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
एक मेरा इस तरीके का गाना आ रहा है, तो मैं सभी दर्शकों को बोलूँ कि एक बार इस गाने को ज़रूर सुने और कमेंट के माध्यम से ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया दे कि आपको इस तरीके के गाने कैसे लगते हैं, क्योंकि वो मैंने बहुत मेहनत से लिखा हुआ है।
हम्म। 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 जी।
मेरे हस्बैंड ने भी उसमें बहुत, हमने दोनों में मिल के मतलब बहुत अच्छे से लिखा।
सहयोग रहा है उनका। जी।
हाँ, तो कंपोज़ ये मेरे पापा ने करा हुआ, अ, पर ये जो है लिखा हुआ है ये हमने लिखा हुआ है।
हम्म। जी।
तो जो है कि मैं आजकल इंसानों की भावना ये हो कि इंसान इंसान का इतना बैरी बन गया कि आप बस मैं बता नहीं सकती, वो तो आपको दिख ही रहा होगा ना।
बिल्कुल, बिल्कुल। वो तो है ही, अ, प्रत्यक्ष है कि हर कोई एक दूसरे को अ, आगे बढ़ने से, मैं ये कहूँगी कि आगे बढ़ने से रोकता है हर कोई।
हाँ जी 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 जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, रोकता भी है, कई चीज़ें भी हैं, तो इतनी चीज़ें तो बता नहीं पाऊँ, गाने के माध्यम से आप समझ ही जाओगे।
हम्म। वो गाने में ही आप दर्शकों को पता चल पाएगा गाने रिलीज होने के बाद।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और अभी डीजे पैटर्न भी मेरे आने वाले हैं, बेड़ा गीत भी मेरे हस्बैंड के और मेरे आने वाले हैं।
जी।
हमारे भी बहुत गाने गाते हैं मेरे हस्बैंड और मैं गाते हैं, बेड़ा टाइप के ही गाने गाते हैं।
जी, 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 बिल्कुल, वो भी एक अच्छे उम्दा सिंगर्स में आते हैं, बिल्कुल।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी आने वाले हैं बहुत गाने।
सीमा जी, इंस्टा रील्स पे एक गाना बहुत फेमस हो रहा था आपका ही, मैं जन नौनी शरीफ नौनी ऐसे करके कुछ है।
शरीफ नौनी, जी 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 रील्स पे लोग अ, बहुत पसंद करा इस गाने को भी, और हमारे तारा जुमेलो हो गया, जौनसारी बौ, इनको भी बहुत पसंद लोगों ने करा था।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। जी। जी।
अ, लेकिन उसकी एक लाइन ज़्यादा तो मुझे याद नहीं है, लेकिन एक लाइन सुना देती हूँ।
बिल्कुल, आप ज़रूर सुनाइए।
हम्म, मैं जनी शरीफ नौनी नी मिलण्या तुए, जी पर तेरे टकवा भारी बिढंग छे। भले मैं जनी शरीफ नौनी नी मिलण्या तुए, जी पर तेरे टकवा भारी बिढंग छे, भारी बिढंग छे, भारी बिढंग छे। इस टाइप का वो गाना है, पूरा मुझे याद नहीं है।
जी। <laughs> बहुत खूबसूरत।
जी
इस गाने में तो अ, दर्शकों ने तो रील्स बनाई बनाई, फैंस ने बहुत इसे फॉलो भी किया और कहीं ना कहीं अब यूट्यूब पे ये गाना बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, ठेंगा पकड़ ऐसे करके कुछ है।
जी जी जी। जी हाँ जी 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 ठीक, हाँ जी जी जी।
जी। सीमा जी, अ, बहुत अहम सवाल है और कहीं ना कहीं मतलब यूथ के करियर से भी जुड़ा है, क्योंकि क- आज, आज के समय में जो जितनी भी पीढ़ी हमारी जो आ रही यूथ है, वो कहीं ना कहीं उत्तराखंड संस्कृति को बचाने के प्रयास में इससे जुड़े हुए हैं।
हम्म, लगे हुए हैं। जी जी जी।
कोई एक्टिंग में है तो कोई सिंगिंग के क्षेत्र में है और कहीं ना कहीं अच्छा उम्दा कार्य भी कर रहे हैं।
जी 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 जी।
मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप उन्हें क्या सजेस्ट करेंगे जो जो यूथ मतलब सिंगिंग के क्षेत्र में आना चाहता है कि मतलब उसे प्रॉपर अपने करियर में उतारे या पार्ट टाइम रखे या क्या-क्या मतलब कैसे-कैसे कर सकता है?
जी, जी। जैसा कि मैंने अभी बताया कि अ, जो है हमारे ट्रेंड के हिसाब से भी चलना चाहिए, क्योंकि ऐसा ही नहीं कि हम अपने कल्चर से ही जुड़े रहेंगे तो लोग सुनेंगे नहीं, क्योंकि अभी हमें पता है कि हमने ऐसे कई गाने हैं जो मतलब अपने कल्चर से जुड़े हुए गाने गा रखे हैं, या हमारे अभी जो गा रहे हैं नैन सिंह नेगी जी हो गए, पड़तवाण जी हो गए, मीना राणा दीदी जी हो गए, तो ऐसे गाने लोग बहुत कम सुनते हैं जो हमारे कल्चर से जुड़े होते हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं जो है कि हमारे दर्शकों की डिमांड ऐसी होती है कि अलग-अलग तरीके की होती है, हर किसी की डिमांड एक जैसे, हाँ, तो डिमांड तो अलग-अलग ही होगी।
बिल्कुल। बिल्कुल, अलग-अलग अलग-अलग दर्शक हैं तो अलग-अलग डिमांड भी होती है। जी।
तो मेरे हिसाब से मैं तो यही सजेस्ट करूँगी उनको कि गाइए आप ट्रेंड के हिसाब से गाइए, अपने त, अपने जो आपने अपने हिसाब से बना रखे उसको भी गाइए, लेकिन कहीं ना कहीं ये नज़र रखते हुए गाने गाएं कि जो हमारे कहीं ना कहीं आने वाली पीढ़ी जो है उस चीज़ को, जैसे कि अभी कहा मैंने, जो हमारे बेड़े टाइप के गाने होते थे तो लोग आज भी उन्हें पसंद क्यों करते हैं, क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं अपनी संस्कृति को बचाने के लिए ये काम करा था।
हम्म।
तो हम भी जो है अपनी संस्कृति को बचाने के लिए काम कर रहे हैं, और जो हमारे आने वाले युवा हैं उनके लिए भी मैं यही सजेस्ट करूँगी कि कहीं ना कहीं आप दो चार गानों में से ए दो चार ऐसे गाने गाएं जो हमारे कल्चर से जुड़े हो, हमारी संस्कृति से जुड़ा हो, हमारी बोली भाषा से जुड़ा हो।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म।
तो मैं उन्हें यही सजेस्ट करूँ कि ज़रूर आप ऐसा गाने गाएं जो हमारी बोली भाषा से जुड़े हैं, ताकि हमारे आने वाली पीढ़ी जो है वो कहीं हमारी संस्कृति को भूल ना जाए।
जुड़े। जी। हम्म, जी।
जी।
और कहीं ना कहीं ये बात भी आती है कि आप गढ़वाली में बात नहीं करते तो आप गढ़वाली नहीं हैं, आप जौनसारी में बात नहीं करते तो आप जौनसारी नहीं हैं।
जी, जी, जी। जी।
तो मतलब अपनी बोली को लेकर के कई लोग कई लोग एक दूसरे को क्रिटिसाइज करते हैं, तो उसको लेकर के क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, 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 जी। हम्म। करते हैं, करते हैं, बिल्कुल। अ, उसके देखो यही है कि हम अगर हमें कहीं अ, बोली भाषा के दर्शक देख रहे हैं हमें अभी, और अगर मैं गढ़वाली में बोलूँगी, क्योंकि गढ़वाली तो हमारा कल्चर है कि मैं उसे बोलूँ, और मुझे अधिकतर लगता है कि मुझे गढ़वाली में ही बोलना चाहिए, लेकिन कुछ दर्शक ऐसे होते हैं जिन्हें गढ़वाली समझ में नहीं आती, तो वो हमें कैसे समझेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो इसलिए मजबूरन क्या है कि हमें अ, हिंदी भाषा का प्रयोग, क्योंकि हमारी मातृभाषा है ये, तो हमें ये बोलनी चाहिए।
हिंदी भाषा का जब प्रयोग करना पड़ता है। जी। हम्म।
तो इसलिए अ, मुझे नहीं लगता कि किसी को इससे कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, क्योंकि हमारे हर तरह के दर्शक हमें देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सब हम चाहते हैं कि हमें हर कोई दर्शक देखे, हमें हर कोई पसंद करे, तो इसलिए जो है हमें हर तरह की मतलब बोली बोलनी पड़ती है।
बिल्कुल। हम्म। हर कोई जाने, बिल्कुल। जी। जी, क्योंकि अ, हिंदी एक ऐसा मीडियम है जो हर किसी को समझ आता है, क्योंकि जो कुमाऊनी है, जौनसारी है, गढ़वाली है, या जो इनको गढ़वाली हिंदी, गढ़वाली कुमाऊनी जौनसारी नहीं जानता है, हिंदी जानता है, तो उसे भी कहीं ना कहीं हम लोग कनेक्ट होते हैं, है ना?
जी। समझ आता है, बिल्कुल। बिल्कुल। जी, जी, जी। वो हिंदी जानता है। होते हैं, और मैं तो चाहती हूँ कि वो लोग हमें सुने, हमें पसंद करें, कमेंट के माध्यम से अपनी प्रतिक्रिया हमें ज़रूर दें, तो इस चीज़ के लिए अ, पसंद आए।
जी। बिल्कुल। कि हम उन्हें कितने पसंद आए, हमारे गाने उन्हें कितने पसंद आते हैं।
जी, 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 जी। तो इसलिए थोड़ा-सा हिंदी बोलनी पड़ती है, वरना मुझे तो लगता है कि मुझे गढ़वाली ज़्यादा से ज़्यादा बोलनी चाहिए।
जी। जी, बिल्कुल।
जी।
वो तो ह उत्तराखंड के हर एक युवा हो या हमारे वृद्ध हो, सभी को बोलने चाहिए और कहीं न कहीं हमारी उससे संस्कृति बनी रहेगी और हम अपनी जड़ों से जुड़े रहेंगे।
जी, जी, जी। बोलनी चाहिए, बिल्कुल। बनी रहेगी, जुड़े रहें। जी, जी।
जी, जी, जी।
तो सीमा जी बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमसे जुड़े और आपने इतना कीमती समय दिया और आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के लिए खूब ढेरों शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। <laughs> नहीं जी, जी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, और जितने दर्शक देख रहे हैं आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थी हमारे साथ सीमा पंगरियाल। उम्मीद करते हैं आपको इंटरव्यू पसंद आया होगा। ऐसे ही उत्तराखंड म्यूजिक इंडस्ट्री की तमाम मशहूर हस्तियों से हम आपको रूबरू करवाएंगे। तब तक हिलीवुड न्यूज़ को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.